चंबल नदी। आज हम चंबल नदी के बारे में विस्तार से जानेंगे। इतना पढ़ने के बाद चंबल नदी से जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न आपके पीछे नहीं रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। चंबल नदी का उद्गम स्थल। चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले के महू निकट जानापाव पहाड़ी से होता है। चंबल नदी के उपनाम। चंबल नदी को राजस्थान की कामधेनु, बारहमासी नदी, चर्मण्वती नदी, नित्यवाही नदी आदि उपनामों से जाना जाता है। चंबल नदी का बहाव क्षेत्र। चंबल नदी अपने उद्गम स्थल जानापाव पहाड़ी से 320 किलोमीटर उत्तर में बहने के बाद मध्य प्रदेश के मंदसौर ज़िले की भानपुरा तहसील के चौरासीगढ़ के निकट से राजस्थान के चित्तौड़गढ़ ज़िले की भैंसरोडगढ़ तहसील से राजस्थान में प्रवेश करती है। तथा ये नदी राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली तथा धौलपुर में बहती हुई उत्तर प्रदेश के अंदर यमुना नदी में मिल जाती है। उत्तर प्रदेश के इटावा ज़िले के मुरादगंज के पास चंबल नदी में मिलने से पहले यह राजस्थान के सवाई माधोपुर से धौलपुर लेकर राजस्थान एवं मध्य प्रदेश राज्यों की अंतर्राज्यीय सीमा बनाती है। चंबल नदी की कुल लंबाई एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर है। चंबल नदी मध्य प्रदेश में तीन सौ बीस किलोमीटर बहती है तथा यह राजस्थान में तीन सौ बाईस किलोमीटर बहती है। चंबल नदी द्वारा मध्य प्रदेश, राजस्थान एवं उत्तर प्रदेश राज्यों की अंतर्राज्यीय सीमा दो सौ बानवे किलोमीटर बनती है तथा ये उत्तर प्रदेश में एक सौ सत्तावन किलोमीटर बहती हुई इटावा ज़िले के मुरादगंज के पास यमुना नदी में मिल जाती है। चंबल नदी पर बने बाँध। चंबल नदी पर राजस्थान में मुख्य रूप से तीन बाँध बने हुए हैं। ये विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जिसके 100 किलोमीटर के दायरे में तीन बाँध बने हुए हैं तथा तीनों पर जल विद्युत उत्पादन किया जाता है। राजस्थान में चंबल नदी पर बने बांधों के नाम निम्न प्रकार है। राणा प्रताप सागर बाँध, जवाहर सागर बाँध तथा कोटा बैराज बाँध। चंबल नदी पर एक अन्य बाँध गांधी सागर बाँध स्थित है, जो कि मध्य प्रदेश राज्य में बना हुआ है। चंबल नदी के बहाव वाले राज्य चंबल नदी राजस्थान तथा उत्तर प्रदेश राज्य में बहती है। चंबल नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ।
मध्य प्रदेश में मिलने वाली सहायक नदियाँ सीवान, रेतम तथा शिप्रा नदियाँ। राजस्थान में मिलने वाली नदियाँ आलनिया नदी, बनास नदी, पारवारवन नदी, काली सिंध नदी, कुराल नदी, बामनी नदी, छोटी काली सिंध नदी, मेज नदी, सीप नदी आदि। चंबल नदी के अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। चंबल नदी पर चित्तौड़गढ़ जिले के भैंसरोडगढ़ के निकट चूलिया जलप्रपात स्थित है, जहां चंबल लगभग साठ फीट ऊंचाई से गिरती है। यहीं पर भैंसरोडगढ़ के निकट चंबल नदी में बामनी नदी आकर मिलती है। अलीनिया सिंचाई परियोजना चंबल नदी के किनारे स्थित है। सावन भादो सिंचाई परियोजना कोटा जिले में चंबल नदी पर स्थित है। चंबल नदी राजस्थान की सर्वाधिक मात्रा में सतही जल वाली नदी है। राजस्थान में सर्वाधिक अवनालिका अपरन चंबल नदी से होता है। राजस्थान में चंबल बेसिन क्षेत्र उत्खात स्थलाकृति के लिए प्रसिद्ध है। चंबल नदी का बहाव दक्षिण से उत्तर की ओर होता है था इसका प्रवाह प्रणाली वृक्षाकार है। चंबल नदी राजस्थान की बहाव क्षेत्र की दृष्टि सबसे लंबी नदी है।